बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस channel study job and analysis में। आज के Video का जो टॉपिक है वो है Gear और sprocket के बीच में Difference. दोनों दिखने में एक जैसे दिखते हैं, लेकिन कई बार ऐसा कन्फ्यूज़न हो जाता है कि Gear और sprocket जब देखने में एक बराबर हैं तो उनके नाम अलग-अलग क्यों हैं। इनके नाम अलग-अलग होने के मुख्य वजह इनके काम यानी इनका जो वर्किंग है वो है। यहाँ तक कि दोनों मैकेनिकल डिवाइस भी यानी कि दोनों का जो व्हील होता है वो सेम दिखता है दिखने में। अगर आपको Gear और sprocket के बीच में अंतर जानना है तो उससे पहले हमें ये जानना ज़रूरी होगा कि Gear कैसा होता है और sprocket कैसा होता है। इसके जानने के बाद हमें क्लियर हो जाएगा कि Gear और sprocket में अंतर क्या है। तो सबसे पहले जान लेते हैं Gear क्या होता है। Gear एक गोलाकार मशीन वाला हिस्सा होता है जिसमें कटे हुए दांते होते हैं। जब एक दांतेदार Gear को दूसरे दांतेदार Gear के साथ सम्मिलित किया जाता है तब दोनों Gear एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में घूमते हैं और रोटेशनल मोमेंट प्रदान करते हैं। मतलब एक दूसरे के अपोजिट में घूमने लगते हैं और एक रोटेशन मिलता है उनको, और उसके बाद टार्क को संचारित करते हैं। यहाँ तक कि हम Gear के साइज या दांते को बदलकर टॉर्क या स्पीड को कम या कंट्रोल कर सकते हैं। इसके बाद जान लेते हैं कि sprocket क्या होता है। Sprocket एक दांतों वाला एक पहिया होता है जो कि किसी चैन या ट्रैक से जुड़ा हुआ होता है। हालांकि अगर डिज़ाइन की बात करें तो sprocket और Gear के डिज़ाइन में कोई अंतर नहीं होता। ये दिखने में दोनों लगभग लगभग सेम दिखते हैं, एक जैसे दिखते हैं, क्योंकि दोनों में व्हील और टीथ लगे हुए होते हैं। लेकिन sprocket के डिज़ाइन में थोड़ा सा फ़र्क ये रहता है कि sprocket के जो टीथ होते हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरलॉक नहीं होते हैं। कि इसकी डिज़ाइनिंग कुछ इस प्रकार से की जाती है कि जिससे sprocket के टीथ बेल्ट या चैन में अच्छे तरह से फंस कर चल सकें। इसको एक हम साइकिल के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। अगर आपने साइकिल को ध्यान से देखा होगा चलते हुए तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि साइकिल में Gear नहीं होते, उसमें sprocket लगे होते हैं जो कि एक चैन के स्लॉट में फिट होते हैं और गति को एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए ट्रांसमिट करते हैं। और यहाँ सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि जब sprocket एक दूसरे से कनेक्टेड होकर घूमते हैं तो दोनों का डायरेक्शन सेम होता है, जबकि Gear में ऐसा नहीं होता, वो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में घूमते हैं। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि गियर्स में दो गियर्स आपस में अपोजिट डायरेक्शन में घूम करके पावर ट्रांसमिट करते हैं, जबकि sprocket में sprocket दोनों sprocket एक ही डायरेक्शन में घूम के टॉर्क पैदा करते हैं। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट अंतर है वो ये है कि Gear किसी भी डायरेक्शन में, मतलब Gear का जो एक्सिस है कि Gear किसी भी एक्सिस में मोशन को ट्रांसमिट कर सकते हैं, यानी एक्सियल में हो, वर्टिकल में हो, किसी भी एक्सिस में Gear अपने मोशन को ट्रांसमिट कर सकते हैं, जबकि sprocket सिर्फ पैरेलल मोशन में ही पावर को ट्रांसमिट कर सकते हैं। इसके बाद अगला Difference ये है कि Gear में आप मल्टीपल यानी एक से अधिक Gear का इस्तेमाल पावर ट्रांसमिशन में कर सकते हैं। मतलब दो, तीन, चार, आपने कई जगह मशीनों में ऐसा देखा होगा कि दो चार Gear लगा के आप पावर ट्रांसमिट कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, घटा रहे हैं। जबकि sprocket में ऐसा नहीं होता। sprocket में जनरली दो sprocket और एक चैन का कॉम्बिनेशन होता है और इसी के जरिए टॉर्क जनरेट किया जाता है। अगला Difference ये है कि अगर मशीन वर्किंग के दौरान थोड़ा बहुत टीथ डैमेज हो जाता है, मतलब टीथ टूट गया, तो वाइब्रेशन या कुछ इफिशियंसी लॉस हो सकता है, पर उसकी वजह से आपका मशीन बंद नहीं होगा। लेकिन sprocket में ऐसा नहीं होता। Sprocket में मैक्सिमम चैन सिस्टम होता है। Sprocket में एक या दो टीथ टूट जाने पे चैन उतरने का खतरा होता है, जिससे कि पूरा मशीन आपका रुक सकता है या जिसमें भी पावर ट्रांसमिशन हो रहा है वो पूरा का पूरा रुक के डैमेज भी हो सकता है। उसके बाद आपका मैकेनिज्म या सिस्टम ब्लॉक भी हो सकता है। गियर्स लगभग, अगर इनके उपयोग की बात करें तो गियर्स लगभग सभी मशीनों मैकेनिज्मों में यूज़ किया जाता है, जैसे कि मोटर आपके हो गए, जनरेटर, इस तरह में अपना जो हाँ पावर मतलब शाफ्ट से कम आरपीएम में लेना हो उस जगह यूज़ करते हैं। लेकिन sprocket सिर्फ वहाँ यूज़ किया जाता है जहाँ Gear लगाना अनसुटेबल हो, यानी कि जहाँ पर Gear आप नहीं लगा सकते उस जगह पर चैन सिस्टम से sprocket का यूज़ किया जाता है। ऐसा नहीं है कि Gear सिर्फ इम्पोर्टेंट है, इसके में अच्छाइयाँ ज़्यादा हैं। यूज़ दोनों का अपने अपने जगह पर है, अपने अपने मतलब नीड के हिसाब से आपको उस जगह ज़रूरत किस चीज़ की है। तो ये जाने हम Gear और sprocket के बीच का अंतर। कैसा लगा Video और कैसी लगी जानकारी कमेंट में ज़रूर बताएं, और Video अच्छी लगी हो, जानकारी सही लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SCRIBE कर दें, क्योंकि हमारा भी हौसला आपके एक एक SCRIBE से बनता रहता है। Thank you.